गुटने में PCL tear अक्सर दूसरे ligament injury के साथ होता है मतलब कि जैसे ACL tear अकेला हो सकता है वैसे PCL tear के अकेले होने की संभावनाएं कम होती है अक्सर यह दिखा गया है कि जब भी आपका PCL तूटता है तो गुटने के अंदर दूसरे लिगामेंट की चोट होने के भी काफी चांसेज रहते हैं ACL इंजरी जहां पर ACL इंजरी में complete tear होने पर उसकी healing के chances minimum होते हैं तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि यदि आपको PCL tear हो गया है चाहेंगो grade 1 हो चाहेंगो grade 2 हो या 3 हो तो उसको कैसे ठीक किया जाए उसको क्या किया जाए कि हम सर्जरी से बच सके इसका जो treatment है मतलब कि conservative treatment के मैं बात करो तो ये शुरू हो जाता है उसी दिन से जिस दिन आपको चोट लगी है मतलब कि आपको आज पता चला कि आपको आज PCL tear हो गया है आपके घुटने में तो आपको क्या करना चाहिए कि आप सर्जरी से बच पाएं इसके लिए सबसे ज़रूरी होता है सबसे पहले कि आप एक MRI करवाईए यदि आपको आपके सर्जर ने कहा है कि उनको clinical examination में ये लग रहा है कि आपको PCL tear हो गया है तो इसे confirm करने के लिए सबसे जो अच्छा tool है वो है MRI MRI से हमें पता चलता है कि ये PCL injury है और इसके साथ दूसरे ligaments ठीक है या दूसरे ligaments की भी injury साथ में हुई है अब यदि आपको PCL injury हो गई है तो इसमें सबसे पहले हम इसको grade करते है grade 1 है, 2 है या 3 है क्योंकि treatment जो protocol है वो grade 1, 2 और 3 के हिसाब से different होते है यदि आपको grade 1 injury है या grade 2 है या 3 है तो कुछ चीजें हैं जो इसके treatment में same रहती है उसमें से सबसे पहले और जरूरी है वो है immobilization मतलब कि घुटने को rest दी जाए दूसरा है PCL brace यह एक तरह का dynamic brace होता है मैं आगे इसी वीडियो में बताऊंगा कि किस तरह से इस brace को लगाया जाए और PCL brace क्या होता और तीसरा इसमें important है कि किस तरह से हम वापस घुटने को मोड़ना शुरू करें और exercises करें ताकि जो PCL ligament heal हो रहा है उसकी healing पे भी फरक ना पड़े और हमारा गुटना stiff भी ना हो तो treatment शुरू होता है first day से आपको पता चला है कि आपको PCL injury हो गई है तो सबसे पहले इसकी grading करते हैं Grade 1 हुआ है तो हम गुटने को immobilize रखेंगे 2 weeks के लिए Grade 2 हुआ है तो हम इसको immobilize रखेंगे 3 weeks के लिए और Grade 3 या Complete Tear में हम इसको immobilize रखेंगे 4 weeks के लिए तो PCL rehab का सबसे पहला part होता है immobilization Immobilization से मेरा मतलब है कि गुटने को एक brace के अंदर रखा जाता है इस brace में गुटना मुड नहीं पाता है इससे गुटना मुड़ता नहीं है और PCL injury को heal होने का time मिलता है फिर number 2 आता है कि PCL brace कैसे लगाया जाए जैसे ही हमारे गुटने के अंदर PCL तूट जाता है PCL का जो काम होता है वो होता है कि जो नीचे की bone है या leg bone है उसको support करके रखना जैसे ही PCL तूटता है ये leg bone नीचे चली जाती है PCL brace हमारे पाउं के नीचे surface पे बांदा जाता है और ये एक तरह का dynamic brace होता है इसका काम होता है जब भी हम गुटना मौडते हैं तो ये leg bone को उपर के तरफ पुश करके रखता है मतलब कि ये जो leg bone है इसको नीचे नहीं आने देता जो कि PCL injury होने के बाद नीचे आने की leg bone में tendency रहती है तो इस तरह से PCL brace का काम होता है leg bone को support करना और उसे पीछे जाने से रोपना आप ये वीडियो में देख सकते हैं इसमें PCL brace दिखाया जा रहा है PCL brace ये एक dynamic brace है इसमें जो ये आप पीछे की तरफ strap देख रहे हैं इसका काम होता है leg को आगे की तरफ push करके रखना तो जैसे ही आप गुटना मोरते हैं ये आपके leg को आगे की तरफ एक force देता है और इससे आपका pound आगे की जो reduced position में रहता है आपका knee और leg होता है वो पीछे की तरफ नहीं आता है PCL brace आपको लगबग एक महीने तक लगा के रखना है यदि आपको complete tear हुआ है एक महीने तक लगाने से knee में stiff होने के chances बढ़ जाते हैं तो इस stiffness को रोकने के लिए हमें PCL brace के साथ ही गुटने को मोरना भी शुरू करना होता है मैं अपने सारे patients को सला देता हूँ कि लगबग 2 हफते के बाद वो मोरना शुरू करें और पहले महीने मतलब कि 4 हफते होने तक हम उसको 90 degree तक मोर सकते हैं लेकिन मोरते हुए हमेशा यह ध्यान रखना है कि हमें PCL brace या dynamic brace इसको PCL rebound brace भी करते हैं यह लगा के रखना है ताकि जो PCL की healing है वो hamper ना हो तो यह कुछ important aspects हो गए PCL को किस तरह से conservatively ठीक किया जा सकता है अब एक महीने के बाद जब आपका गुटना थोड़ा मोरने लग जाता है उसके बाद फिर इसमें importance होती है strengthening exercises की मतलब हमें गुटने को वापस वो मजबूती भी देना होता है जो किसी भी ligament injury के बाद गुटने की muscles के week होने से आती है जैसे गुटने के अंदर कोई ligament injury होती है जाए वो ACL हो चाए वो PCL हो गुटने का जो main bulk है मतलब की जो quadriceps muscle है उसकी atrophy होती है या simple words में मैं बात करूँ तो उसकी weakness आती है आप देखोगे कि बहुत लंबे समय के बाद यदि आपको ligament injury है बहुत तो बहुत लंबे समय के बाद आपकी थाई या गुटने के ऊपर का मांस पतला पड़ गया है इसे ही atrophy कहते हैं यह ACL या PCL ligament injury के अंदर अक्सर दिखा ज जरूरी है कि जैसे ही कुछ समय के बाद जब हम यह आश्वस्त हो सके कि हमारी ligament की healing प्रोपर हो रही है तो अब हमें strengthening पे भी काम करना होता है एक महीने के बाद आप strengthening exercises शुरू कर सकते हैं और safely मैं अपने patients को कहता हूं यदि उनमें complete year है कि 6 हफते के बाद वो strengthening exercises शुरू कर जाता है उसके बाद फिर सबसे पहले जो exercises शुरू करते हैं वो close kinetic chain exercises होती है PCL rehab के बारे में पूरा विस्तार से मैंने बताया है एक अलग वीडियो में उसके अंदर हमने ये बताया है कि आप किस तरह से exercises पहले हफते से शुरू करें और किस तरह से आप 6 महीने तक की सारी exercises पे प्रोग्रेस करें मतलब कि phase 1, 2, 3, 4 exercises क्या होती है इन सभी exercises को देखने के लिए कि close kinetic chain exercises क्या है और उसके बाद आप strengthening exercises में कैसे प्रोग्रेस करें ताकि आप अपनी recovery को ensure कर पाएं और आपको surgery की जरूरत भी ना रहे इन सभी exercises के लिए आप एक हमारे दूसरे वीडियो को देख सकते हैं उसका link नीचे दिया गया है PCL injury या इसके recovery से related आपके पास कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे दिये गए नमबर पर WhatsApp कर सकते हैं हम इसका answer करेंगे